स्टूडेंट्स, आज हम अपना हिंदी में पार्थ दो करेंगे जिसका नाम है अपना प्यारा गर्थ. यह कथा एक संक्लित है, संक्लित कथा यानि कि यह एक सची घटना है जिसमें देश प्रेम के बारे में बताया गया है. बात सं 1943, 1943 इस्वी के दिसंबर महिने की है, कडाके की सर्थी थी, जर्मनी की सेना सोवियत रूस की सेना से एक लंबे अर्से तक जूसी जूसी थक चुकी थी, लेकिन अब भी वह मौस्को के चारो ओर घेरा डाले हुए थी. लंबे समय तक भीशन युद की बीच मौस्को की रक्षा करने के बाद अब सोवियत सेनिकों ने शत्रू पर हामले शुरू कर दिये थे. तो कुंचे यह की बाद बता रहे हैं? 1943, 1943, SV के. कुंचे महीने? दिसंबर महीने की. और दिसंबर में क्या हो रहा था? बहुत ही तेज, अच्छी जूर की सर्दी थी. तो जर्मनी की सेना ने किस पर हमला किया था? सोवियत रूस पर. वो बहुत टाइम तर रूस से लड़ती रही, पर फिर भी मौस्को के अंदर उनको एंटरी नहीं मिले. और रूस ने क्या किया? रूस यानि की रशिया. रशिया ने मौस्को की रक्षा करने के बाद, एक खमासान युद के बाद, युद के बीच मौस्को की रक्षा करने क ये बार रोस के सोलजर्स ने जर्मन अपने जर्मनी से ना मतलब यानि कि अपने शत्रों पर हामला करना शुर्ख कर दिया था तब क्या हुआ मेजर जनरल कातकोव का टैंक ब्रिगेट दुश्मन के पीछे-पीछे तेजी से आगे बढ़ रहा था वो उनके पीछे-पीछे जा रहे थे कौन थे मेजर जनरल उनका नामतकातकोव अपने दुश्मन के पीछे-पीछे बहुत ही तेजी से जा रहे थे तो वो अपने दुश्मन के पीछे-पीछे जा रहे थे बहुत ही तेजी से लेकिन अचानक उनका टैंक रुख गया क्यूं रुख गया आगे बढ़ना रुख गया इसकी वज़ए यह थी कि जो जर्मनी सेना थी उन्होंने पूल की नीचे एक बारुदी सुरंग बनाई थ बारुदी सुरंग बिचा कर उस पूल को बारुद की सुरंग के हल्प से उसको उड़ा दिया पूल क्या था यह एक भीज था कनेक्टिविटी थी नदी की इस पार से उस पार जाने के लिए जिसके उपर से सोवेट ट्रेंग ब्रिगिट को नदी पार करके आगे बढ़ना था टैंक चालकों ने अपने टैंकों की इंजन का बंद कर दिये वे सब देख रहे थे कि जर्मन सेना उनसे दूर और दूर होती जा रही थी किसी टैंक चालक ने भागतिवी सेना पर गोले दाग दिये लेकिन यह गोलों की बरवादी ही थी क्योंकि जर्मन सेना टैंकों की मा जर्मन सेना उनसे बहुत ही दूर जाती जा रहे थी और ये लोग आगे बढ़ नहीं पा रहे थी क्योंकि पुल टूट चुका था तो इसी बीच एक टैंक चालक ने क्या किया भागती हुई सेना पर गोले दाग दे गोले दाग दे मतलब गोले फिंकना शुरू किया लेकिन यह सब कुछ वेस था गोलों की बरबादी ही थी क्योंकि जर्मन सेना टैंकों की मार से दूर हो चुकी थी वो मतलब गोले उन तक पहुंच नहीं पा रहे थे वो बहुत दूर जा चुकी थी तब एक टैंक चालक ने जनरल कातकोव को सुझा दिया कि टैंकों से नदी पार क नदी के किनारों को देखा कोई भी टैंक उन खड़े किनारों पर नहीं चड़ सकता था वह गहरी सोच में साथ आई और दुक है कि किनारों के लग जठाते नदी के किनारों में घडाए कि एक यहिरी सोच में ढू गया नेक अचानक एक और 10-11 साल के बच्चे के साथ आई और बोली Comrade Commander हमारे घर के पास से आप नदी पार कर सकते हैं वहाँ नदी का पार्ट कम है और किनारे खड़े भी नहीं है तब वहाँ पर एक लेडी आई उसके साथ कौन था 10-11 साल का एक छोटा बच्चा था तो वह क्या बोली Comrade Commander हमारे घर के पास से आप नदी easily पार कर पाएंगे क्योंकि वहाँ नदी का पार्ट कम है नदी का पार्ट कम है मतलब नदी गहरी कम है और किनारे भी खड़े नहीं है वो इस तरह से स्ट्रेट नहीं है इस तरह से स्ट्रेट नहीं है वो इस तरह से स्लोपिंग है उस औरत के पीछे-पीछे टैंक चल पड़े वह उन्हें अपने घर तक ले गई पर जन्रल कातको और टैंक चालकों को लगा कि पूल के बिना वे नदी पार नहीं कर पाएंगे तो उस औरत की पीछे-पीछे सारे टैंक चालक चल पड़े टैंक के साथ पर उन्होंने वहां तक जाकर देखा कि बिना पूल के टैंक को नदी के उस पार ले जाना नामुम्किन है बहुत ही मुश्कील है, कि वह बिना पूल की सहाथा से टैंक को उस पार नहीं ले जा पाएंगे तब टैंक चालक कहने लगे, कि पूल जरूरी है और इस के लिए लकडी के लठी चाहिए तब टैंक चालक ने क्या कहा? टैंक चालक ने कहा कि नदी को पार करने के लिए पूल बहुत ही जरूरी है और पूल के लखड़ी के लखड़ी बहुत ही जरूरी है वह औरत बोली मेरे पास लखड़ी के लखड़ी है तब उस औरत ने बोला इस औरत ने बोला कि मेरे पास लखड़ी के लखड़ी भी है ठी टैंग चालकों ने कहा किया इधर उधर देखा जब ओर ने कहा कि मेरी पास लकड़ी के लठगे हैं तब उन्होंने इधर उधर देखा पर उन्हें कहीं पर भी नजर नहीं आये तब इस ओरत ने अपने घर की तरफ इशारा करते हुए कहा कि वे रहे लखड़े के लठे पर यह तो तुम्हारा घर है टैंग चालकों ने कहा उस औरत ने एक बार अपने घर को देखा और फिर टैंग चालकों की तरफ वह कहने लगे घर क्या होता है लकडी के लठे और पटरे ही तो घर होते है ऐसे मुखे पर घर की बात सोचता कौन है क्यों प्रोतर वह अपने बच्चे से बोली तो जब औरत ने अपने घर की तरफ इशारा करते हुए कहा कि यह रहे लकड़ी के लट्टे तब रशियन सोलजर्स ने क्या कहा यह तो तुम्हारा घर है है ना टैंक के चालकों ने उस औरत से कहा तब उस औरत ने एक बार अपने घर की तरफ देखा और फिर किस की तरफ देखा रशियन सोलजर्स की तरफ देखा और फिर बोली कहने लगी कि घर क्या होता है घर होता क्या है वह एक लकड़ी के लट्टे और पट्रे तो होते हैं ल पुत्र से कहा तो घर ने अपने बच्चे से बोल रही आुए यदे रहेगा तो घर्फिर नहीं रहने पर यह जड़ जाएगा रहे थे एसे में It उरत ने अपने घर को स्वयम तोड डाला और उसकी बल्लियां एक एक करके निकालने लगी तो अब यहां क्या हुआ वह बच्चा बोला हां मम्मी आप बिल्कुल सही कह रही हो यदि हमारा देश बच गया तो घर फिर बन जाएगा तब उरत क्या कहती है उनके बच्चे ने त अब यदि हमारा देश बच गया तो हमारा घर बच जाएगा इस समय तो हमें किसी भी कीमत पर देश की रक्षा करनी है क्योंकि अकर देश ही हमारा सुरक्षित नहीं होगा तो हमारा घर कैसे सुरक्षित रह सकता है तो हमारी पहली ड्यूटी क्या है कि हमें अपनी देश की रक्षा करनी है, देश रहेगा तो घर फिर बन जाएगा, अगर हमारा देश हमारा रहा तो घर फिर बन जाएगा, लेकिन फिर भी जो रशियन सोल्जर्स थे वो जिजक रहे थे कि यह घर उजड जाएगा हम इस घर को नहीं तोड़ना है, पर टैंक चालक जिजक रहे थे ऐसे में उस ओरत ने क्या किया खुद ने स्वयम मतलब उसने अब खुद ने ही घर को तोड़ना शुरू कर दिया तो डाला और उसकी बल्लियां एक एक करके निकालने लगी वह अपने घर को तोड़ने लगे जनरल ने जनरल ने उस ओरत को हारदी धन्यवाद दिया फिर टैंक चालकों ने आनन फानन से घर को गिरा कर एक काम चलाओ पूल बना डाला और दुश्मन का पीछा करते हुए आखे बढ़ गए तब क्या हुआ जनरल ने सबसे पहले देखो यहाँ पर भी जनरल जो है उस लेड़ी को ठैंक कहना नहीं बूल रह सबसे पहले लेड़ी को धन्यवाद कर रहे हैं जनरल ने उस अफान्यवाद दिया बहुत जिल से हार्दिग धन्यवाद दिया फिर उन टैंक चालकोंने बहुत ही तेज गती से मतलब देखते ही देखते आनन फानन मतलब देखते ही देखते तुरंती हातो हात उन्होंने घर को गिरा कर एक काम चलाओ मतलब जिससे कि वो टैंक पार हो जाए बहुत ही अच्छा स्ट्रॉंग नहीं था वो पूल जो बनाया उन्होंने वो एक काम चलाओ पूल नव निर्मान के कारे में जुट गया अंतितर युद समाप्त हुआ जो पूरा रशिया है वो फिर से निर्मान होने लगा नया बनने लगा नया रशिया बनाने में वो सारे के सारे जुट गया और लास में युद समाप्त हो गया सोवियत रूज जीता कौन जीता उस युद में रश्या जीता सोवियत रूज जीता लाखों की संख्या में जर्मन सेनिक बंदी बना लिये गए और जर्मन की जो सेना थी जो शत्रू था उनकी लाखों की सेना लाखों सोलजर्स जर्मन सोलजर्स को उन्होंने बंदी बना लिया और जेल में डाल जा लेकिन मेजर जनरल कात को उस नारी और बच्चे को भुला न सके जो जनरल है मेजर है कात को वो उस लेडी को और उस बच किनारे एक सुन्दर सा घर है उस पर लिखा हुआ है अलकसांद्रा ग्रिगोरी एवना और प्योत्र इवानुविच कुजनेचो को देजभक्ति पूर्ण युद में उनकी त्याग और वीर्ता पूर्ण कारे के लिए समर्पे तो युद का खतम होने के बात मेजे जनरल ने क् गिया वहाँ पर अभी भी उस नदी के किनारे एक घर बना हुआ है अगर आप जाकर देखोगे तो वहाँ पर अभी भी एक घर बना हुआ है वो उनको भूल नहीं पाये थे तो इन रिटन में उन्होंने युद के समाप्त होने के पशार उस लेडी को घर बना करके दिया औ और उनके पुत्र का नाम इवानोविच कुजनेट्सो इन दोनों का नाम लिखा हुआ है को आगी क्या लिखा हुआ है को देश भक्ति पूर्ण युद में उनके त्याक और विर्था पूर्ण कारे के लिए समर्पित उन्होंने उनको समर्पित कर दिया मतलब दे दिया ठी उसे हमें यह शिक्षा मिलती है कि जब आपको अपनी देश की साहता करनी हो या देश को आपकी जरूत हो तो आपकी सबसे पहले ड्यूटी क्या बनती है कि जिस किसी भी तरह आप अपने देश की हेल्प कर पाते हैं या अपने देश को बचा पाते हैं तो आप उसे करिए जि की भावना होनी चाहिए हमें दूसरों की रक्षा पहले करने चाहिए दूसरों की मदद करने चाहिए क्योंकि जब भी हम दूसरों की मदद करते हैं तो गौड भगवान जी हमें उतना ही फल वापस देते हैं जैसे कि इस लीडी को उन soldiers ने नया घर वापस से बना कर दिया था, है ना, तो हमें कभी भी अपने देश के लिए तत्पर, तत्पर यानि कि तयार रहना चाहिए, और देश प्रेम की भावना हमेशा दुसरों में भी जगाते रहना चाहिए, आपको अपने फ्रेंड्स को, अपने आसपास वालों को भी अपने नेशन के लिए प्रेरित करना चाहिए, कि हमें अपने देश के लिए क्या करना चाहिए और क्या नहीं, तो ठीक है बच्चों, मैं आशा करते हूं कि आप भी अपने देश के लिए जदा तक पर तयार रहेंगे ओकी, थैंक यू